हे फ्रेंज वेलकम बैक टू मै चानल और दोस्तों आज मेला हैं आपके लिए बहुत ही इंपोर्टेंट और इंट्रेस्टिंग सा प्रोड़क्ट जो कि यह अगारो का 3.2 लीटर्स का एर फ्रायर दोस्तों एर फ्रायर आजकल हर modern kitchen में पाया जाता है और इसकी खूबी यह है कि यह बिना तेल के भी खाने को पका सकता है जी हाँ जो भी चीज़ें आप अपने kitchen में oil के अंदर कढ़ाई में fry करते हैं वो सारी चीज़ें air fried हो सकती हैं यानि कि आपको ना के बराबर oil लगाना पड़ेगा इन सारी चीज़ों में तो दोस्तों यह बहुत ही काम की चीज़ है और बाकी और top brands के जो air fare आते हैं वो लगभग 10,000 रुपीज के आपको पढ़ते हैं इसी capacity के लेकिन अगारो का जो की बहुत ही अच्छी ब्रेंड है इसका air fare दोस्तों आपको मिलता है मात 3,199 रुपे में मैंने इसे मंगाया है आपको बताऊगा कि इसके बारे में और क्या क्या चीज़े हैं खास तो चलिए दोस्तों जल्दी से इसकी unboxing स्टार्ट करते हैं तो चलिए दोस्तों मैं सबसे पहले box को आपको बाहर से दिखा देता हूँ फ्रंट में box कुछ इस तरह का दिखता है काफी heavy सा ये box है और काफी बड़े size का है और यहां पे लिखा हूआ है अगारो air fire यहां पे air fire की image बनी हुई है यहां वन यह warranty लिखा हूए daylight series 3.2 liters और यहां पे लिखा हूए 3D uniform heating technology auto shut off और set temperature up to 200 degree centigrade जो ज़्यादा तल air fires होते हैं उ दोस्तों टॉप राइड में up to 80% less fat यानि आपका जो तेल है oil है वो लग भग 80% less यानि 80% तक आप कम तेल में खाना आप अपना पका सकते हैं तो दोस्तों अब इसको box को दूसरी तरह से दिखा देते हैं यहां पे लिखी हुए कुछ इसकी specifications capacity 3.2 liters wattages की 300 watt और बाकी सब डे मारपी पर मच जाएं यह आपको में मिल सकता है 3200 में मात्र और लिंक दोस्तों हमेशा एक डिस्क्रिप्शन में बैक साइड पर भी दोस्तों इसमें यही कुछ बना हुआ है सेम जो फ्रंट पर बना था और इस साइड में दोस्तों इसके कुछ और चीज़े लिख हुई है 3D Uniform Heating यह तो लिखा हुआ है और Ready Bell यानि Bell साउंड होगी जब टाइमर ओफ हो जाएगा ओवरीट प्रोटेक्शन हीट रिजिस्टिंग प्लास्टिक बॉड़ी हैंडल कंट्रोल स्टेमरेचर अप्टू 200 डिगी संटिकेट सेट्स टाइम अप्टू 30 मिनिट्स एस पर रे खोलते हैं ओके ओके दोस्तों इसमें यूजर मैनुवल निकलता है इसको अभी हम लोग साइड में रख देते हैं और थोड़ा सा थर्मा कोल कर प्रोटेक्शन है और उसके बाद हम लोगों को दिखता है अंदर एयर फायर और इसको मैं बाहर निकालता हूं और फिर आपको दिखाता हूं ओके दोस्तों बॉक्स को हम लोग साइड में रख देते हैं यह प्लास्टिक रैप में प्रोटेक्टेड है उपर कुछ और प्रोटेक्शन है इस सब प्रोटेक्शन को मैं हटा देता हूं और यह आपका बिलकुल फिनिश में आया है काफी प्रीमियम लोग यह राये है और उपर सिल्वर का भी फिनिश है यहाँ पर और काफी अच्छी ब्रेंडिंग दी हुई यहां पर अगार हो की तो दोस दोस्तों दे कि इस तरहा है का है याप पर बैंडिंग है यह आपका ठेंटी जोbala रसकते हैं पर यह आप knappर सकते है और यह आपका टेम् इसमें पावर की LED है और यहां पे हीट वाली LED है तो जब यह वर्क करेगा तो यह सारी LED काम करेंगी और इसको मैं आगे से दिखा देता हूं यह इसका कुछ हैंडल है और हैंडल को आप बाहर निकालेंगे तो इसकी बास्केट और ट्रे दोनों चीज दोस्तों इस तरह बाहर प्रोटेक्शन दिया हुआ है उस प्रोटेक्शन को हम लोग हटा देते हैं यह ट्रै काफी अच्छी है इसमें आपका एक्सेस जो ऑईल होगा वो यहां पर आपका कलेक्ट हो जाएगा इसको अब बाद में साफ भी कर सकते हैं अलग से और इस बास्केट को फिलहाल मैं इस इसको हम लोग ने लगा दिया अब दोस्तोर इसको साइड से भी कुछ इसतने का देखता है बैक साइड में दोस्तो यहां पर गरम हवा यह पर निकलने की जगए बनी हुई है यानि कि आपको दिवाल से बहुत करीब जब यह ऑपरेट हो रहा हो जब यह काम कर रहा हूं त तो आप इसको यूज कर सकते हैं दोस्तों अब आते हैं इसके दोस्तों यूजर मैनूल पर यूजर मैनूल में देखिए सब चीज लिखी हुई है जो चीज मैं आपको अलड़ी मैंने बता दिया है और इसके जो बॉड़ी पार्ट्स हैं बास्केट प्रोटेक्टिव कैप ब और यृइनचे फ्रैइस हो गई और हुममेड प्राइस हो गई हो मैं नगेति बीयुडो सी घills चिकिन नगेट और चिकन ब्रेस्ट नगें इस तना की रेसिपी यूजर दोस्तों हो गई और दोस्तों मैं बता दूं कि मेरे वाइफ का रेसिपी चैनल एस सुपर स्टिवान जो प्रक्राइब कानी की ट्री डिरेक्शनल युनिफार्म हीटिंग है इसमें एक तेरा सो वाट का एका अलिमेंट लगा हुआ यानि कि चाहे एर फैर जितना ही अंदर क्यों न गरम हो जाए आपको जो है वह हैंडल बाहर से बिल्कुल ठंडा ही मिलेगा और दोस्तों इसकी वारिंटी आती है यानि कि काफी इंट्रेस्टिंग और काफी एफेक्टिव प्राइस प्राइसिंग सबसे आदा खास है दोस्त है यह बास्केट वगेरा और यह सारी ट्रे वगेरा सब मेटल की बनी हुई है कि बहुत ज्यादा हीट हो जाएगी दोस्तों इस वज़े से आपको इसको करीं 30 मिनट बाद ही छोना चाहिए तो दोस्तों काफी यह प्रीमियम लुक मुझे दे रहा है और आपके किचन में की यह शोभा भी बढ़ाएगा और इसे खास बाती है आप इसको अपने डाइनिंग टेबल पर भी रखके यूज़ कर सकते हैं आप सोचिए आप साथ में डाइनिंग टेबल में आप खाना खा रहे हैं और साथ में बीच में यह अपना काम कर रहा है और मात पंदर से बीस मिन इसमें आप डेड रोल को फ्राय कर सकते हैं और दोस्तों इसमें केक तक बेक हो सकता है इसमें आप पॉपकॉर्ण बना सकते हैं जो भी चीज़ें आप सोच सकते हैं जो भी चीज़ आईल में आप फ्राय करते हैं वो सारी चीज़ें इसमें डोस्तों रेडी हो सकती है नॉ वेज़ के शौकीन है उनके लिए तो यह बहुत ही काम की चीज़ है क्योंकि नॉन वेज़ में जादा तर बहुत जादा ओयल यूज होता है लेकिन एयर फ्रायर में आपका ओयल बिल्कुल ना के बराबर लगेगा चलिए दोस्तों अब इसको यूज करते हैं थोड़ा सा मैं थोड़ा से एक्स्टेंड करते हैं तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि इस एयर फ्रायल को मैंने अपने किचन में सेट कर दिया और इसकी पावर ओन करने के बाद भी एलीडी जो है वो इंडिकेट नहीं कर रही है तो सबसे पहले हम लोग देखिए यहां पर इसके टाइमर को में बढ़ाते हैं और टाइमर करते हैं देखिए आवाज आनी अपको शुरू हो गई होगी और यह देखिए पावर की जो लाइट है वो जल गई है दोस्तों और यह मैंने सेट कर दिया है और प्री हीटिंग भी अक्सर करी जाती है तो अब मैं टेंपरेचर भी बढ़ा करता है तीन से पांच मिनट के लिए तो उसके लिए आपको यह प्री हीटिंग जरूरत परती है जैसे ही मैंने हैं हंड्रेट से में कम कर रहा हूं जो हीट वाली जो LED इंडिकेटर है वह आपका बुझ जारा है तो कोई जादा साउंड भी नहीं कर रहा है अगर आप टेब जैसा कि मैंने चली इसे ऑफ करते हैं और इसकी हम ट्रे निकाल के चेक करते हैं क्योंकि कुछ रेसिपीज में मैंने इसमें देखा था कि बार बार हम लोग को इसको शेक भी करना पड़ता है थोड़ा समय से पीछे कर देता हूं ताकि आपको वीडियो में क्लियर ली दिख काफी पसंदे तो वही मैं सबसे पहरे इसमें ट्राइक करने वाला हूं बलकि मैं कहूंगा शिवानी से कि वही दिखाए भी आप लोगों को बनाकर और मुझे इसमें बनाके खिलाए भी तो फिर मैं उसके बाद आपको बताता हूं कि कैसा मेरा एक्सपिरिंस ना फिरहाल यही था दोस्तों डेमो और काफी डियूरेबल प्रोड़क्ट है काफी हैवी स्टरी प्रोड़क्ट है हाथ में पकड़ने परी लगता है बिल्कुल कोई अच्छी सी चीज हाथ में आ गई है और काफी है कोई ऐसा नहीं कि बहुत हलका फुलका है और दोस्तों 3200 रुपे क यह 1.3 लीटर का अगारो का एर फायर डेफिनेटली आपके किचन में बहुत ही एक प्रीमियम लोक और एक नेक्स लेवल का लोक देने वाला है काफी इंपॉर्टेंट है आजकल यह क्योंकि आजकल सब लोगों को ऑईल से बहुत जादा प्रॉबलम है और ओल फ्री कुकिं आपके लिए एर फायर लेकर के आए हैं और यह है भी काफी बड़ा 1.3 लीटर का है तेरा सो वाट का इसमें हीटिंग अलिमेंट है जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया तो आप इसे डेफिनेटली ट्राय कर सकते हैं दोस्तों लिंक हमेशा कितना डिस्क्रिप्शन में है लेकिन और बेंठ्ट में आपको वाइट और सकते हैं लेकिन वाइट कलेस्जा वह बुल्कुल दें क्योंकि वह भुंट जल्दी हो जाते हैं प्लस जैसी समय बीटाल तो ऐब देखेंगे वाइट कलर की मिकसी होती है वाइट तोड़े-थोड़े पीले-पढ़ने लगते तो दोस्तों Black Calorie मैं आपको recommend करूँगा और Agaro का 3.2 L का ये air fryer मैं आपको recommend करता हूँ link दोस्तों हमेशे दिना description में है और काफी premium look ही है आपको kitchen में अगर आप kitchen में रख दें तो भी वहाँ भी बहुत premium look देता है अगर आप dining table पे से सजा के रख दें तो वहाँ पे भी बहुत ही अच्छा लोक ये देता है और healthy तो ही है आपकी health point of view से भी air frying जो है बहुत ही ज़्यादा recommended है दोस्तों तो दोस्तों कैसा लगा आपको ये product मुझे नीचे comment section में ज़रूर बता है अगर आपका air fryer से जुड़ा हुआ कोई भी सवाल है या सुझाव है तो आप मुझे comment section में लिख सकते हैं और अगर आपको वीडियो पसंद आथे इस वीडियो को like और share करना बिल्कुल ना भूले अपने friends of family के साथ whatsapp और facebook पर और अगर आपने चैनल बने है तो चैनल को जरू सब्सक्राइब कर लीज़ा बेल आइकन को जरू प्रेस कर दीज़े क्योंकि मैं आपके लिए इस तरह के interesting वीडियो अकसर ले करके दोस्तों आता रहता हूँ तो दोस्तों अभी के लिए इतना ही thank you for watching and bye bye